इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं साधु सेवा ट्रस्ट।
सभी गुरु भक्तों का एक ही प्रण, साधु सेवा और समर्पण। इसी भाव एवं भावना के साथ कार्य कर रहा है साधु सेवा ट्रस्ट। हम जानते हैं हमारे गुरुओं ने हमें इतना सब कुछ दिया, परंतु हमने अपने गुरुओं के लिए क्या किया, ये सवाल जरूर उठता है। देश के कई ऐसे प्रांत हैं जहां पर दिगंबर मुनियों को विहार करने में बहुत कठिनाई आती है। चौके वाले न मिलने पर विहार के दौरान आहार की व्यवस्था भी नहीं बन पाती। कई गांव और शहर आज भी ऐसे हैं जहां साधु संतों के चातुर्मास नहीं हुए हैं। इन सब को देखते हुए श्री साधु सेवा ट्रस्ट का उदय हुआ, जिससे दिगंबर मुनियों के आहार, विहार, प्रवास आदि की व्यवस्था को सुचारू रूप से बनाया जा सके, जिसके माध्यम से हमारा समाज, धर्म, संस्कृति सब सुरक्षित रह सकते हैं। क्यों न हम भी अपनी चंचला लक्ष्मी का सदुपयोग करें एवं अपने सच्चे गुरुओं की रक्षार्थ हेतु आगे आएं। योजना परम संरक्षक एक लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह रुपए, वरिष्ठ संरक्षक इक्यावन हजार एक सौ इक्यावन रुपए, संरक्षक इकतीस हजार एक सौ इकतीस रुपए, आजीवन सदस्य इक्कीस हजार एक सौ इक्कीस रुपए, सदस्य ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह रुपए, आजीवन मासिक दानदातार पाँच सौ रुपए। खाता विवरण, account name VVSP Sadhu Seva trust, bank name HDFC bank limited, account number five zero two triple zero seven double three five eight one seven zero, IFSC code HDFC zero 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 one two seven three, trust PAN card AADTV eight five six seven E, mail ID VVSP Sadhu Seva trust at the rate Gmail dot com.
ॐ नमः सिद्धेभ्यः। ॐ नमः सिद्धेभ्यः। जय बोलिए त्रिकालवर्ती श्री पंच परम परमेष्टि भगवान की, परम पूजनीय आचार्य भगवंत अभिक्षंग अनुपयोगी श्री वसुनंदी जी मुनिराज की, अहिंसा में विश्व धर्म की, आत्मकल्याण के इच्छुक आप सभी उपस्थित धर्म प्रेमी पुण्यात्मा एवं महानुभाव, प्रत्येक व्यक्ति एक ही सोच लेकर के मंदिर में जाता है कि भगवान के मंदिर में जाकर के मेरी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी।
क्योंकि हमने भगवान के अतिशयों के बारे में बहुत कुछ सुना भी है, बहुत कुछ जाना है, बहुत कुछ पढ़ा है। जैसे कोई मंदिर में चोर आया है चोरी करने के लिए, छतर या फिर भगवान का जो वैभव है, सिंहासन है, चवर है, चांदी की जो धातुएं हैं, उनसे बनी हुई जो वस्तुएं हैं, या भगवान के सिंहासन, इनको चुरा करके वो ले जा रहा है। और जैसे ही वो मंदिर के बाहर तक जाता है, पता नहीं क्या अतिशय होता है कि उसकी आंखें चली गई हैं, अंधा हो गया है, लंगड़ा हो गया है, लूला हो गया है, लकवा लग गया है, या कोई मंदिर में मूर्ति खंडित हो गई है तो हमने ये भी अतिशय देखा है कि घी पूरा शक्कर में रख कर के वो मूर्ति जुड़ गई है। हमने ये अतिशय भी देखा है कि अंधे की आंखें आई हैं, लूले लंगड़े व्यक्तियों के हाथ पैर भी आ चुके हैं। हमने ये भी देखा है कि भगवान की पूजा भक्ति करने से ऐसे ऐसे अतिशय देखे हैं कि नाग हो नागनी हो, उन नाग नागनियों के भव सुधर गए, वो पद्मावती धरणेंद्र बन गए। हमने ये भी अतिशय देखा है कि बंदर, सियार, सूकर, नेवला भगवान की भक्ति करने से ऐसा अतिशय हुआ कि वो मोक्ष चले गए। हमने ये बहुत सारी चीज़ें देखी हैं और जब हम इन सबको सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो हमारे मन में आता है कि हमारे मंदिर में भी ऐसा अतिशय क्यों नहीं होता, हम अपने मंदिर के अतिशय को कैसे बढ़ाएं। क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति चाहता है कि हमारे मंदिर का भी अतिशय बढ़े, और जब वो मंदिर का अतिशय बढ़ेगा तो मुझे लाभ होगा, मैं मनोकामना मांगूंगा तो वो पूरी हो जाएगी। तो मंदिर के अतिशय को कैसे बढ़ाएं? तो महानुभाव, मंदिर के अतिशय को बढ़ाने के चार उपाय हैं। पहला उपाय, मंदिर में नित्य पूजा हो। अगर आपने मंदिर बनाया है और मंदिर बनाने के बाद आपने उसमें भगवान विराजमान कर दिए हैं, अब आप चाहते हो कि उसमें अतिशय हो, तो उस अतिशय में आप लोगों की विशेष ही ध्यान रखना होगा कि मंदिर के अंदर आप लोगों को पूजा भी करनी है। कैसी? आचार्य पद्मनंदी और दामनंदी स्वामी जी ने लिखा है कि भगवान की पूजा ओम नमः स्वाहा जयकार, जहाँ पर ये शब्दों का उच्चारण होता है वहाँ पर अतिशय बढ़ते हैं। इसलिए मंदिर में आप लोगों को भगवान की पूजा करनी चाहिए। मात्र मंदिर बनाने से, भगवान विराजमान करने ते, करने से अतिशय नहीं बढ़ता है। अतिशय बढ़ता है भगवान की भक्ति कितनी है, पूजा कितनी है, अर्चना कितनी है। इसलिए भगवान के मंदिर में नित्य पूजा होनी चाहिए। अगर मंदिर बना दिया है तो पूजा नित्य हो। दूसरी बात, मंदिर का अतिशय बढ़ाना है तो आप लोगों को विधिवत शुद्ध क्रियाओं के साथ विधान आदि अनुष्ठान करने होंगे। आप जो अनुष्ठान करते हो, उसमें विधि के साथ आपको अनुष्ठान करने हैं। ऐसा नहीं है आप जैसे मर्जी कर लो। आपकी जो क्रियाएं हैं उन क्रियाओं में जैसे अभिषेक है, विधान है, इन क्रियाओं को आपको क्रम से करना होगा। कैसे? जैसे अभिषेक है तो अभिषेक में भगवान के घुटनों पर पैर रख, हाथ रख करके आप ऊपर चढ़ गए, गलत है। गंधोदक में आपने जल डाल दिया है, हाथ डाल दिया है, और हाथ डालने के बाद लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचता है, लोगों में आर्त रौद्र परिणाम बनते हैं, और उससे ये होगा कि आपस में लड़ाई झगड़ा होगा और मंदिर का अतिशय कम हो जाएगा। इसलिए अभिषेक की क्रिया हो चाहे विधान की क्रिया हो, जैसे घट यात्रा निकालना, पन मंदिर की जो शुद्धियां हैं उसको करना, फिर ध्वजारोहण करना, बढ़िया तरीके से भगवान का अभिषेक, शांति मंत्रों का उच्चारण शांति मंत्रों का ही हो, ऐसा नहीं है आप उसमें जो मन में आए वो बोल दो। शांति मंत्रों का उच्चारण करें, शुद्ध रूप से करें। नमो जिनाणम बोलना है तो नमो जिनाणम ही बोले, नमो जीर्णाणम नहीं बोलने है। आपने गलत उच्चारण किया है। प्रत्येक बीजाक्षर के असंख्यात देवी देवता रक्षा करते हैं और उन बीजाक्षरों के माध्यम से हमारे मंदिरों में, हमारे अंतरंग में ऊर्जा प्राप्त होती है। इसलिए हर धर्म में हवन दिए हैं, मंत्र दिए हैं, चाहे वो गायत्री मंत्र हो, चाहे वो नमोकार मंत्र हो, चाहे वो सरस्वती के मंत्र हो, इस मंत्रों के माध्यम से ऊर्जाएं मिलती हैं। अलग-अलग समय पे अलग-अलग मंत्र दिए गए हैं। जैसे पढ़ने वाले बच्चों को सरस्वती मंत्र दिया है, संकट के समय में रक्षा मंत्र दिया है, भक्तांबा स्तोत्र दिया है। अलग-अलग समय के अलग-अलग मंत्र हैं, अलग-अलग स्तोत्र हैं। रोगी को आरोग्य लाभ की प्राप्ति के लिए आरोग्यता के मंत्र दिए हैं, बीजाक्षर दिए हैं। लेकिन जब आप शांति धारा कर रहे हो तो उस समय आप जब आप विधान कर रहे हो, घट यात्रा, उसके बाद ध्वजारोहण, ध्वजारोहण की क्रिया भी विशेष है, अगर नहीं होती तो आचार्य लिखते क्यों? इसलिए घट यात्रा, ध्वजारोहण, ध्वजारोहण के बाद अभिषेक, अभिषेक के बाद शांति मंत्र। पहले तो ऐसे हुआ करता था, शांति मंत्रों का उच्चारण किया है और उच्चारण करने के बाद चौंसठ रिद्धियों के उच्चारण हो गए हैं और उसके बाद शांति धारा करतस से सभी समस्त समाज पुजारीगण ऐसे करके समाप्त कर दिया करते। कभी कभार मन में विकल्प भी आ जाता है भक्तों के कि जितनी शांति धारा में मंत्र हैं उससे ज़्यादा तो शांति धारा में लोगों के नाम हो जाते हैं। अब उसमें गंधोदक किसके नाम का लगाएं, भगवान के नाम का, उन मंत्रों का, या फिर उन नाम का, राघवलाल, हीरालाल या फिर रामलाल, अब उनके नाम का मन अभिषेक हम क्यों लगाएं, गंधोदक हम क्यों लगाएं? तो इन चीज़ों के माध्यम से विकल्प आते हैं, संक्लिष्टता बनती है, आर्त रौद्र परिणाम बनते हैं और उस परिणामों के कारण जब हमारे अंतरंग की ऊर्जा मंदिर में नहीं जाती तो उस पाषाण में ऊर्जा ना जाने से उस पाषाण के अंदर ऊर्जा नहीं आती और उससे अतिशय कम हो जाते हैं। इसलिए मंदिर में जो विधान की क्रिया है, अभिषेक की क्रिया है, वो विधिवत तरीके से हो। घट यात्रा, ध्वजारोहण, अभिषेक, शांति मंत्रों का उच्चारण जब हो गया है, भगवान का मार्जन करके विराजमान कर दिया है, अच्छे से आरती करो, पूजा करो। ज़्यादा नहीं, ज़रूरी नहीं आप आठ दस पूजा करो, दो करो, तीन करो, पाँच करो, एक करो, लेकिन आनंद के साथ करो, भक्ति से करो, पूजा करो, विधान करो, ऐसी क्रियाएं करो, विधान ऐसे करो जिससे आपको आकुलता व्याकुलता ना हो। और विधान के बाद हवन की जो क्रिया है, ओम नमः स्वाहा बताया, अभी बोला कि पद्मनंदी दामनंदी स्वामी जी हुए, उन्होंने लिखा है जिन मुख से ये शब्द उच्चारण होते हैं, नमस्कार, ओम नमः स्वाहा, वो मुख श्री मुख कहा गया है, बाकी मुख वो श्री मुख नहीं है। जहाँ पर इनका उच्चारण होता है वो वो पवित्र स्थान है, चाहे वो घर हो चाहे मंदिर हो। अगर माता पिता के सामने उच्चारण करते हो तो उनके सामने आपको जैसे आप नमस्कार बोलोगे तो सामने से भी कुछ मिलेगा, चाहे वो ऐसे मिले, चाहे वो मुख से मिले, जीते रहो, खुश रहो, चाहे हाथ उठा करके दे। ऐसे ही मंदिरों में भी आप अगर ये काम करते हो तो विधान के बाद में आपको विधिवत तरीका जो है विधान का, ये घट यात्रा, ध्वजारोहण, अभिषेक, शांति मंत्रों का उच्चारण, उसके बाद पूजा, उसके बाद विधान, उसके बाद आह्वानन जो किया है आपने दस दिक्पालों का, उसके साथ भगवान का हवन। या आप कोई भी अनुष्ठान करें तो उसमें आप विधिवत तरीके से धार्मिक अनुष्ठान करें। अभिषेक की क्रिया भी जो दी है वो विधिवत तरीके से करें। कुछ लोग हाथ डाल देते हैं गंधोदक में, वो गलत है। जब तक भगवान विराजमान ना हो जाए तब तक मात्र मुनि महाराज को छोड़ के, मुनि महाराज हैं तो अलग से एक चम्मच के या करछी से माध्यम से एक गंधोदक निकाल दिया है एक पात्र में और मुनि महाराज को दे दिया है, क्योंकि वो विशेष पात्र हैं, पंच परमेष्टि में आते हैं। उसके साथ साथ तीसरा दिया है, मंदिर में मंदिर की शुद्धि का ध्यान रखें। मंदिर के अंदर जब आप जा रहे हो तो शुद्ध विचार लेके जाएं, ऐसे पवित्र विचारों के साथ मंदिर में जाएं कि आपकी ऊर्जा भी बढ़े और मंदिर का भी अतिशय बढ़े। ऐसा नहीं है आप वहाँ देखने जाओ कौन आया है कौन नहीं आया है। एक कोई महिला ऐसी है उसको सबका पता है आज किसकी बेटी मंदिर आई है, कौन नहीं आई, कौन क्या करना है क्या नहीं कर रहा है। भैया मंदिर आए थे या फिर तुम यहाँ सराय में आए हो, धर्मशाला में आए हो, मंदिर में आए हो। भैया मंदिर में आए हो तो मंदिर की क्रिया करो उच्च परिणामों के साथ कि मैं तीन लोक के नाथ के दर्शन करने जा रहा हूँ।
उनके दर्शन करने से मेरे रोग कम, रोगों का नाश होगा, मेरे संकट टल जाएंगे। ये, ये हमारे अंदर की भावना होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि जिनेंद्र भगवान के दर्शन करने से हमारे कर्मों की निर्जरा तो होती है और उनके दर्शन करने से हमें ये लक्ष्य प्राप्त होता है कि हमें भी उन जैसा बनना है। इसलिए भगवान के मंदिर में जा, जा रहे हो तो उत्कृष्ट उच्च विचारों के साथ जाए। और चौथी बात जो दी है वो ये दी है, मंदिर में देवशास्त्र गुरुओं का सम्मान हो। ऐसा नहीं है अगर आपने मंदिर बना लिया है तो वहाँ पर आप गुरुओं का अपमान करो या फिर मंदिर में भगवान का अपमान करो। वो कैसे? मंदिर में आपने समय ही नहीं है, मंदिर में भगवान विराजमान करा दिए हैं, बढ़िया से panchkalyanak करा दिया है, मंदिर बना दिया है, भगवान विराजमान हो गए हैं, आप पात्र बन गए हो, आपकी वाह हो गई है। और पता चला अभी अभिषेक, अभिषेक तो हम दस लाख क्षण के दस दिन में करते हैं। क्यों भैया? तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, बाकी हमारे पास समय नहीं है। मंदिर किस लिए बनाया था? अपनी फ़ोटो खिंचवाने के लिए। मंदिर में भगवान विराजमान कर दिए हैं तो आप अपने भगवान की डेली नित्य प्रतिदिन आपको पूजा करनी है। ये उनका सम्मान है, ये उनकी विनय है, यही उनकी भक्ति है। कोई भी साधु आए तो उनको सम्मान से लेके आना, छोड़ के आना। जिन मंदिरों में सम्मान है गुरुओं का, उन मंदिरों में अतिशय हैं, और जहाँ पर गुरुओं का सम्मान नहीं है उन मंदिरों के अतिशय तो ख़त्म है ही हैं, उसके साथ साथ जो समाज है वो भी पीड़ित हैं, दलित हैं, दुखी हैं। इसलिए मंदिरों का अगर अतिशय बढ़ाना है तो वहाँ पर देव, गुरु और शास्त्र, jinvani का भी सम्मान हो। मंदिर बनाया किस लिए? धर्म करने के लिए। अब हमारे पास स्वाध्याय करने का ही समय नहीं है। क्यों भैया? मंदिर में भगवान की पूजा करो, साधुओं को सम्मान से लेके आओ, छोड़ के आओ। और जब आपके पास व्हाट्सअप चलाने का, you WhatsApp है, यूट्यूब है, इंस्टाग्राम है, सोशल मीडिया है, इंटरनेशनल मीडिया है, ये सब चलाने का समय है तो भैया शास्त्र क्या उनसे भी गैर गुजरे हैं? उनका भी पढ़ने का समय आपके पास होना चाहिए। अगर देव, शास्त्र, गुरु इनका सम्मान विनय करते हो तो आपके मंदिर का अतिशय बढ़ता है। महानुभाव, मंदिर का जब अतिशय होता है तो हमारी मनोकामनाएं पूर्ण होती है, हमें सुख होता है, मिलता है, हमें लाभ होता है। उसके साथ साथ मंदिर में जब अतिशय होता है तो समाज संपन्न रहती है, सुखी रहती है। और जिन मंदिरों का अतिशय नहीं होता वो मात्र चार दीवारें खड़ी करके या मंदिरों को बहुत अच्छा बना करके या फिर मंदिरों में पैसा लगा करके दिखाने के लिए मंदिर नहीं बनते। मंदिर बनते हैं हमारा स्वयं का धर्म हो। जिनेंद्र भगवान को देख करके मंदिर जाते क्यों हैं?
इसलिए नहीं जाते कि मंदिर में जाकर के हम भीड़ इकट्ठी कर दें। मंदिर इसलिए जाते हैं कि मंदिर में जाकर के जिनेंद्र भगवान को देख करके हमें इन जैसा बनना है, ये लक्ष्य हमें याद रहे, इसलिए हम मंदिर जाते हैं। इसलिए हम मंदिर बनवाते हैं कि हम ये याद रखें। पीछी परिवर्तन के समय लोग पीछी क्यों लेते हैं? वो इसलिए लेते हैं कि मुनि महाराज की पीछी को देख करके हमें याद रहे कि हमें भी एक दिन दिगंबर साधु बनना है, इसलिए हमें वो पीछी लेते हैं। ऐसे मंदिर, मंदिर इसलिए जाते हैं कि भगवान को देख करके हमें लक्ष्य याद रहे। लेकिन हम क्या वो लक्ष्य हमें याद है? सोचें, विचार करें। मंदिर तो बना दिया, मंदिर बनाया किस लिए? मंदिर हमने अपने धर्म के लिए बनाया है। और जब आप उसमें सही सच्चे दिल से, अंतर की आत्मा से धर्म करोगे, याद रखना मंदिर में अतिशय बढ़ेगा। लेकिन हमने सही मायने में धर्म किया या नहीं किया? एक मंदिर वो है जहाँ पर केसर बरसती है, एक मंदिर ऐसा है जो मांगो मिलता है, और एक मंदिर ऐसा है जाने के बाद लड़ाई झगड़ा होता है। क्यों? कहीं ऐसा तो नहीं मंदिर की जो ईंटें हैं वो अहंकार के ऊपर रखी हो, डेढ़ इंची की नाक के कारण वो मंदिर की ईंटें रखी हो। मंदिर के अंतरंग में जो भावना डाली है आपने, उस भावना से आपका मंदिर अतिशयकारी बनेगा। मंदिर में अगर अतिशय बनाना है तो थोड़ी सी बातों का भी आपको ध्यान रखना होगा। विशेष तौर पे क्या है, विशेष ये है कि मंदिर में पूजा अभिषेक करने वाले गुटखा, नशे का सेवन या फिर गंदे काम जो करते हैं, शराब, जुआ इत्यादि, ये काम करने वाले व्यक्ति मंदिर में भगवान का अभिषेक ना करें। अगर भगवान में भगवान का अभिषेक करने वाला कोई व्यक्ति दुराचारी होता है, ऐसा नहीं है आप अपने बल पे, क्योंकि जो दुराचारी है जरूरी नहीं है वो पापी आत्मा हो, क्या सब, क्या पता उस समय उसका तीव्र पुण्य का उदय हो। जैसे रावण का पुण्य का उदय था, क्रिया पाप की कर रहा था। ऐसे ही दुराचारी है तो वो व्यक्ति है बलवान, उससे कोई लड़ नहीं सकता, ठीक है कर लो, लेकिन उसके करने से मंदिर का अतिशय तो कम होगा ही होगा, उसकी दुर्गति का कारण भी बनेगा। इसलिए मंदिर में जो अभिषेक कर रहे हैं वो गुटखा, बीड़ी, तंबाकू या फिर शराब, जुआ, वेश्यावृत्ति करने वाले व्यक्ति ना हो। इसके साथ साथ मंदिरों में जो परंपराएं चल गई हैं, मंदिर बना दिया और अभिषेक करने के लिए एक सेवक रख देंगे, तो उस सेवक के रखने से मंदिर का अतिशय नहीं बढ़ेगा। वो मात्र एक भगवान रखे हैं आपने। भैया एक बात विचार करो कि आपने शादी करी तो शादी करी है पत्नी से, तो फिर ठीक है, नौकर उस पत्नी का लालन पालन थोड़ी ना करेगा। आपका बच्चा आपने जन्म दिया है, उस नौकर को, नौकर के हाथ से उसको पलवाओगे तो उसके संस्कार कैसे मिलेंगे?
अगर उसी बच्चे को माँ पालेगी तो कैसे संस्कार मिलेंगे, और उसी को एक आदर्श माँ या फिर प्रतिमाधारी हो तो उसका लालन पालन अगर वो करे तो कैसे संस्कार होंगे। ऐसी हमारे मंदिर में भगवान हैं, अगर प्रतिमाधारी अभिषेक करते हैं तो भगवान का अतिशय बढ़ता है। साधारण व्यक्ति करते हैं तो अतिशय कम ऊर्जा रहती है, ऊर्जावान देख करके मन करता है बस खड़े रहे। और अगर कोई व्यक्ति सेवक करता है तो मात्र एक पाषाण है, नौकर रख करके अतिशय नहीं बढ़ सकता। इसलिए मंदिरों में भगवान का अभिषेक सेवकों के माध्यम से ना करें, इसके माध्यम से अभिषेक करने से अतिशय घटता है। जैसे आज कहीं अतिशय क्षेत्रों पे भी हो गया है, सेवक को रख दिया तो उन अतिशय क्षेत्रों का भी अतिशय कम हो गया है। वहाँ पर जाकर के देखते हैं तो पहले वाली भावना ही नहीं लगती है। पहले मंदिर में कोई भूत प्रेत की बाधा वाला व्यक्ति आता था तो वो दूर से ही कि एक किलोमीटर से ही पता लग जाता था कि भैया वो क्षेत्र आने वाला है, भूत प्रेत की बाधा होती तो परेशान हो जाता था। अब वहाँ के सेवक अभिषेक करने के कारण मंदिरों का इतना अतिशय कम हो गया है कि अब शनिवार या रविवार के दिन आओ या मंगलवार के दिन आओ, एक दिन ही अतिशय रह गया है कि मंदिर की वेदी के सामने खड़े होगे तो तुम्हारे संकट दूर होंगे। ये क्या हुआ? ये तुमने जो गलत क्रिया करी थी उससे अतिशय कम हो गया। दूसरी बात, मंदिर में विधान करने वाले शुद्ध पात्र हों, जैसे जिनको आप बुला रहे हो विधान करने के लिए, वो पुजारी, वो संगीतकार, कलाकार, वो शुद्ध हैं या नहीं है। कहीं ऐसा तो नहीं है मुंह में गुटखा भरा हो और वो सामग्री बना रहे हो, शराब का सेवन, नशे का सेवन करता हो, तो उससे आपके मंदिर में जो विधान कर रहे हो उन विधानों में भी आपके अतिशय नहीं होगा। पहले विधान करते थे तो अतिशय हो जाया करता था, मैना सुंदरी ने विधान किया तो कुछ तो ठीक कर दिया, सेठ धनंजय ने पूजा करी तो बेटे का जहर, जो सांप का जहर था वो उतार दिया। लेकिन हमारे सिर का दर्द भी दूर नहीं हो रहा। क्यों? मंत्र बोलने वाले पंडित जी हैं, संगीत बजाने वाले संगीतकार हैं, दिखाने वाले कलाकार हैं, सामग्री बनाने वाला है, बाजा बजाने वाला है, सब कुछ तो आपने सेवक के माध्यम से करा लिया है या दूसरे के माध्यम से तुमने किया क्या? तो इसलिए थोड़ा सा इस पे भी ध्यान रखना है कि मंदिर में आप जब कोई क्रिया कर रहे हो तो वो जो पात्र हैं वो भी शुद्ध हो। पुराने लोगों को देखोगे तो पुराने लोग कम क्रिया करते थे, अनुष्ठान कम करते थे, लेकिन उन अनुष्ठानों को वो शुद्ध करते थे। वो कहते थे एक साल में एक करो या पाँच साल में एक बार अनुष्ठान करो, लेकिन शुद्ध रूप से करो। जो भगवान के panchkalyanak हुआ करते थे, एक panchkalyanak में कम से कम सौ गांव आया करते थे।
पचास पचास हजार एक एक लाख आदमियों की भीड़ हुआ करती थी। पात्र जो माता पिता बनते थे वो माता पिता ही बनते थे, मतलब panchkalyanak होने के बाद वो दीक्षा ले लिया करते थे। ब्राह्मी सुंदरी जो थी बाल ब्रह्मचारिणी हुआ करती थी। बाहुबली और भरत, मतलब बाहुबली और भरत हैं तो बाहुबली भरत ही हैं। panchkalyanak होते होते ये पात्र नियम ले लिया करते थे कि हम आज दो चार साल के अंदर ही दीक्षा ले लेंगे। लोकांतिक देव बाल ब्रह्मचारी हुआ करते थे, जिनको लोकांतिक देव का पात्र बनाया करते थे। लेकिन आज के समय में हम ऐसा कर रहे हैं या नहीं करते? जो पात्र नहीं बनते थे वो महिलाएं, वो पुरुष, वो बालिका, वो बच्चे, जो भोजन बना करता था वो महिलाएं मिलकर के बनाया करती थी। गेहूं और अनाज और चावल जो हुआ करते थे पहले से ही छः महीने से तैयारी शुरू हो जाया करती थी। जो महिलाएं हैं जो विधान में नहीं बैठ सकती, उनकी पात्रता नहीं है, वो तो भोजन बनाएंगी। और जो पुरुष हैं जो नहीं बैठ सकते उनकी पात्रता नहीं है, वो भोजन परोसेंगे। बालिकाएं, बच्चे भोजन परोसने की उनकी क्रियाएं हुआ करती थी। और उसके साथ साथ ये विशेषता थी कि मंदिर का जो भी काम हुआ करता था अपने हाथ से मंदिर की उस शिखर की चो-, चोटी से लेकर के दहली तक सफाई खुद किया करते थे। आज भी देखते होंगे आप कई धर्मों में, जैसे जन्माष्टमी के दिन सनातन धर्म में जाओगे, हिंदू धर्म में, तो पूरे मंदिर को धोते हैं, साफ करते हैं। ये परंपरा अपनी थी, मंदिर को साफ करना, उसको सजाना अपने हाथों से। महिलाएं जो चवर हुआ करती थी अपने हाथ से बनाया करती थी, चंदोबे को अपने हाथ से सजाया करती थी। पुरुष लोग सफ़ेदी भी पुताई भी अपने हाथ से किया करते थे। लेकिन अब, अब तो सब कुछ आपने मंगा लिया। ऐसे अतिशय नहीं होते। उनके माध्यम उस चीज़ से क्या था, उन चीज़ों से मंदिर में वो भावना जुड़ी थी, उन भावनाओं से अतिशय होता है। लोग आज के समय में सोचते हैं बोलियां ले लो, बोली लेने से अतिशय होगा। बोली ले, लेने से तुम धन तो दिखा सकते हो, लेकिन धर्म नहीं दिखा सकते। धर्म भावनाओं का है, अंतरंग का धर्म है। महानुभाव, अपने मंदिर में क्रियाएं करनी है तो इन चीज़ों पे थोड़ा सा ध्यान दें कि मंदिर में जो क्रिया कर रहे हो, विधान करने वाले जो हैं शुद्ध पात्र हों, और भगवान के जो मंदिर हैं उन मंदिरों में भी रौनक रहेगी, उसका भी अतिशय बढ़ता है। लेकिन हमने आज पर्वों का समय कुछ माहौल ही बदल दिया है। पर्व का मतलब कई लोगों ने तो ये सिस्टम कर लिया है कि पर्व आने वाला है तो सबसे बढ़िया से बढ़िया कपड़े उसी में पहनेंगे, जितने कटे फटे या फिर महंगी से महंगी साड़ियाँ जो, जो वस्त्र हैं उसी समय पहनेंगे। क्यों? क्योंकि उस समय लोग हमें देखेंगे, हमारा पैसा दिखेगा, वैभव दिखेगा, लोग हमें पूछेंगे, कैसे कहेंगे लोग ये अमीर है, तभी तो कहेंगे जो हमारा वैभव देखे।
पंडित जी उपदेश दे रहे हैं शाम के समय में, लोग बाहर बैठे हैं जीने पे चर्चाएं कर रहे हैं। पंडित जी कह रहे हैं भीड़ कहाँ है, भीड़ पता नहीं कहाँ है। घर के अंदर आदमी नहीं है, मंदिर खाली पड़ा है, लोग कहाँ हैं, बाहर गप्पा मार रहे हैं। मंदिरों के अंदर ऐसे काम ना करें जिससे मंदिरों का अतिशय समाप्त हो। जैसे कुछ लोग ऐसे ऐसे गेम खेलने लग गए हैं मंदिरों में, ताऊ जी, आओ जी, तंबोला, इन खेलों से मंदिरों के अंदर ये जुआ हैं। तो आपने टिकट बांट दी है, किट्टी पार्टियां कर रहे हो, महिला मंडल किट्टी पार्टियों को करने के लिए थोड़ी ना मना है। मंदिरों में अय्याशी करने के लिए नहीं होते हैं मंदिर। मंदिरों में ये काम करने से मंदिरों का अतिशय घटता है। भगवान के पाषाण में जो पाषाण की जो ऊर्जा है, जो आचार्यों ने सूर्य मंत्र डाले थे, जो panchkalyanak के समय में जो विधान किए थे, हवन किए थे, वो ऊर्जाएं सब नष्ट हो जाती हैं। इसलिए मंदिरों के अंदर पर्वों के दिनों में ये क्रिया ना करें। महानुभाव, मंदिरों का अतिशय हमारी भावनाओं से बनते हैं। हमारी श्रद्धा, हमारा विश्वास, हमारा समर्पण, हमारी भक्ति, इनके माध्यम से हमारे मंदिर में अतिशय होता है। आप सभी लोग अपने मंदिरों का अतिशय तो बढ़ाना चाहते हो, लेकिन अतिशय बढ़ाने के लिए आप लोगों को ये कार्य भी करने होंगे। चार कार्य बताए हैं। मंदिर में नित्य पूजाएं हों, आपके माध्यम से हो, भक्तों के माध्यम से हो, कम भक्तों के माध्यम से ना हो। कम भक्त बोला है समझ जाना, नहीं तो कोई फ़ोन करके कहे महाराज जी ने ऐसा कर दी, बोल दिया। कम भक्त और भक्त, भक्तों के माध्यम से पूजाएं हों, ना कि कम भक्तों के माध्यम से। दूसरी बात, विधिवत विधिवत तरीके से विधान आदि जो क्रियाएं हैं अभिषेक की, वो विधिवत तरीके से हो, आगम के अनुकूल हो, ऐसा नहीं उसने ऐसा कह दिया वैसा कह दिया। तीसरी बात, मंदिर की शुद्धि का ध्यान जरूर रखें। और चौथी बात, देव, शास्त्र और गुरु, इन तीनों का सम्मान मंदिरों में होना चाहिए। मंदिर बनाने के बाद आपने मंदिर खड़ा कर दिया है, panchkalyanak करा लिया है, सब कुछ हो गया, आपके साधु ने, आपके गुरु ने बना दिया। अब आपने मीटिंग में पास कर दिया है कि गुरु हमारे बिना नहीं आ सकते, हम मीटिंग रखेंगे तब साधु आएंगे। क्यों भैया? panchkalyanak का आपने हमने करवाया, मंदिर हमने बनवाया, समाज हमने इकट्ठी करी, अब हमें बुलाने के लिए तुम मीटिंग करोगे, तुम्हारी औकात क्या है? तो भैया अपने जीवन में इन चीज़ों के माध्यम से थोड़ा सा ध्यान रखें, मंदिरों का अतिशय बढ़ सकता है। और इन चीज़ों में आप अगर आप असावधानी बरतोगे, वो कहते हैं ना, सावधानी हटी दुर्घटना घटी, थोड़ी सी असावधानी आपके मंदिरों का अतिशय कम कर सकती है। आप सब लोग समझदार हैं, बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, जैन हैं, धर्मात्मा हैं, अपने जीवन में मंदिरों का अतिशय बढ़ाने की क्रियाएं करें, घटाने की क्रियाएं ना करें। आप सभी लोग मंदिरों का अतिशय बढ़ाने में सहयोग करें। इन्हीं सद्भावनाओं के साथ आपके मंदिरों का अतिशय बढ़े, आप उस अतिशय के माध्यम से लाभ प्राप्त करें, यही भावना भाते हुए अपनी शब्द श्रृंखला को विराम देता हूँ। जय बोलिए परम पूज्य आचार्य भगवान गुरुदेव श्री वसुनंदी जी मुनिराज की, अहिंसा में विश्व धर्म की।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे साधु सेवा ट्रस्ट।